जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जुलाई माह 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए इस महीने में क्या कुछ खास होने वाला है, ग्रहों की स्थिति कैसी रहने वाली है, कैसे योग बनने वाले हैं, सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में विस्तार से। दोस्तों, अब ये जुलाई का महीना शुरू हो चुका है और जुलाई के महीने में ऐसे बहुत से शुभ संयोग आने वाले हैं जो इस महीने को बेहतर बनाते हैं, इस महीने को खास बनाते हैं। जुलाई महीने की शुरुआत का जो पहला ही दिन है वो ही सौभाग्य नाम के शुभ योग से शुरू हो रहा है और उत्तर भाद्रपद नक्षत्र इस दिन रहेगा, गुरुवार का दिन रहेगा, जो कि एक शुभ संयोग है। जुलाई के महीने में इकतीस दिन होते हैं और इकतीस दिन में से लगभग आधे दिन विशेष शुभ मुहूर्त का योग बन रहा है, जिसकी वजह से ये खास महीना है। इस महीने में रवि योग, सर्वार्थ सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग, त्रिपुष्कर योग, द्विपुष्कर योग और रवि पुष्य योग जैसे बड़े और अत्यंत शुभ योग का निर्माण होगा। और दूसरी तरफ ग्रह नक्षत्रों की चाल की बात करें तो इस महीने में चार ग्रहों का राशि परिवर्तन होगा, सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र। इस महीने के 31 दिनों में 19 दिन ऐसे होंगे जो कि बुधादित्य योग की वजह से और शनि के योग की वजह से बेहद लाभदायक रहने वाले हैं तुला राशि के लोगों के लिए। बुध दो बार राशि बदलेगा, मंगल सूर्य के साथ बैठकर बुधादित्य नाम का राजयोग बनाएगा। मंगल भी इस महीने में 20 जुलाई को राशि बदलेंगे, शुक्र के साथ युति करेंगे, मंगल शुक्र का एक शुभ संयोग बनेगा। गुरु और शनि दोनों इस महीने में वक्रस्थ स्थिति में रहेंगे, तो ये जुलाई का महीना कई मायनों में भाग्य उदय करने वाला महीना होगा। और इस महीने में भगवान शिव के प्रिय माह की शुरुआत भी हो रही है, जो कि सावन का महीना है। इस महीने के अंतिम सप्ताह के पास ये जुलाई सावन के महीने की शुरुआत होगी और भगवान शिव का मुख्य महीना ये कहा जा सकता है। तो अब इन सभी चीज़ों का जो प्रभाव होगा वो तुला राशि के लोगों पर किस तरह से होने वाला है, क्या-क्या लाभ आपको मिलने वाले हैं, किन-किन चीज़ों के लिए आपको खुशियां मिलने वाली हैं, चलिए विस्तार से जान लेते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो तुला राशि की बात कर रहे हैं और तुला राशि के लोगों के लिए अगर आप करियर या फिर अपने कारोबार को लेकर लंबे समय से कुछ प्लान करने की या करने की कोशिश कर रहे थे या फिर किसी यात्रा का प्लान आप बना रहे थे, तो जुलाई के पहले ही वीक में ये मुराद आपकी पूरी हो सकती है, ये इच्छा आपकी पूरी हो सकती है। और ये जो यात्रा होगी ये ना सिर्फ शुभ होगी बल्कि लाभदायक भी रहेगी। तो इस महीने की शुरुआत ही आपके लिए विशेष रूप से खास होने वाली है।
अगर आप सही दिशा में प्रयास करते हैं तो सफलता के अच्छे योग बनते दिखेंगे। जो महीना बीत चुका है उसके मुकाबले व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए ये महीना अधिक लाभ देने वाला होगा, कार्य में प्रगति करने वाला होगा। हालाँकि एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि आँख मूंद पर, मूंद कर किसी पर भरोसा करना बिल्कुल ना चाहें, यानी आँख मूंद कर भरोसा बिल्कुल ना करें। और कुछ चीज़ों से दूरी भी बना कर रखें, जैसे सट्टा, शेयर हुआ, इन चीज़ों से दूरी बना कर रखें, वरना नुकसान हो सकता है। महीने के उत्तरार्ध में राजनीति से जुड़े लोग अपने राजनीति से जुड़े लोगों की योजनाएँ सफल होंगी। जो आपने योजनाएँ बनाकर रखी हैं, जिन जिन कार्यों को पूरा करने की योजनाएँ बनाई हैं, वो सभी योजनाएँ आपकी पूरी होंगी। किसी प्रभावी व्यक्ति से मुलाकात भी हो सकती है जो दोस्ती में तब्दील हो सकती है। और जहाँ तक प्रेम संबंध का बात है और दाम्पत्य जीवन की बात है, तो अपने रिश्तों के प्रति बस पूरी तरह से ईमानदारी बरतें तो निश्चित रूप से ये महीना प्रेम जीवन के लिए भी एक अच्छा महीना साबित होगा और आपके पारिवारिक जीवन के लिए, दाम्पत्य जीवन के लिए भी ये महीना आपके लिए अच्छा साबित होगा। तो हर चीज़ में बस अच्छे से करना है। तो अगर आप नौकरी करते हैं और जॉब में कुछ परिवर्तन आप चाहते हैं तो इस महीने आपकी जॉब में भी परिवर्तन हो सकता है। मंगल और सूर्य 16 जुलाई के बाद राशि बदलेंगे और ये आपकी जो भाषा है उसको काफ़ी मीठा बना देंगे, मृदभाषी बना देंगे आपको। आपके व्यवहार में एक लचीलापन आएगा जो लाभ प्रदान करने की तरफ लेकर जाएगा। बैंकिंग के क्षेत्र से जुड़े हैं, मीडिया जॉब से जुड़े हैं, तो उन लोगों के लिए उनके करियर में सफलता के योग बनेंगे और इस स्थितियाँ जो हैं वो आपके फेवर में रहेंगी। आपकी राशि के स्वामी शुक्र हैं और शुक्र और मंगल की युति इस महीने में होने वाली है जो कि 20 जुलाई से होगी। तो ये आपके लिए आपके मनोरंजन का काम करेगी, आपके पारिवारिक जीवन में मधुरता लेकर आएगी। लेकिन आपको इस वक्त में अपनी वाणी पर थोड़ा सा नियंत्रण ज़रूर रखना होगा। वाणी की वजह से आपकी किसी से वाद विवाद की स्थिति हो सकती है। आपकी संचार संपर्क बढ़ेंगे और आप इस महीने में आपका मन इतना आ, मन करेगा कि आप खूब कार्य करें, अधिक से अधिक कार्य करें। आलस्य को त्यागने का काम ज़रूर करें। आलस्य अगर आता है तो उसको त्यागें। यात्राएँ निश्चित रूप से इस महीने में होनी है और यात्राओं से लाभ भी होना है आपको। कुछ प्रौद्योगिकी क्षेत्र से जुड़ी यात्राएँ होंगी, खोज यात्राएँ भी होंगी, मनोरंजन के लिए भी होंगी। तो हर तरह की यात्रा का योग इस महीने में आपके लिए बना हुआ है।
और इनका कामकाज के लिहाज से जो यात्रा करते हैं उनके लिए ज़बरदस्त लाभ भी मिलेगा। रुपए पैसे से ही नहीं बल्कि इस महीने में आपको बौद्धिकता के स्तर पर भी कामयाबी मिलेगी। तो कई मायनों में बहुत ही विशेष हो जाता है। और सावन के महीने की इस महीने में शुरुआत होगी, जो भगवान शिव का प्रिय महीना है और सावन का महीना तो हर हर महादेव की आवाज़ों से गूंजता है। तो इस महीने में ये एक खास चीज़ ये इस महीने में होने वाली है। करियर की दृष्टि से, धन की दृष्टि से आर्थिक सुधार आपका इस महीने होना निश्चित है। आपके परिवार वालों का, आपके मित्रों का सहयोग आपके लिए बना रहेगा। कामकाज के लिहाज से भी समय अच्छा रहेगा। कभी-कभी कामकाज करते समय आप आवेश में आ जाते हैं या परिवार में बात करते समय आवेश में आ जाते हैं, तो उस समय आपको खुद पर नियंत्रण रखने की आवश्यकता होगी। विवाहित जातकों के लिए वैसे तो समय काफ़ी अनुकूल है, लेकिन फिर भी थोड़ी सी सतर्कता ज़रूर रखें। अपने संबंधों को अच्छा बनाकर रखें, प्रयास जारी रखें। अगर पहले से कुछ परेशानी चल रही है तो प्रयास रखें और स्वास्थ्य का भी थोड़ा सा ध्यान रखना होगा 20 जुलाई के बाद, क्योंकि मंगल आपको छोटी मोटी परेशानियां दे सकता है, तो इसमें आपको स्वास्थ्य का भी ज़रूर ध्यान रखना होगा। स्टूडेंट्स की अब बात करते हैं तो स्टूडेंट्स के लिए ये समय काफ़ी अनुकूल रहने वाला है। आ, इस महीने में आप अगर कोई एडमिशन पाना चाहते थे किसी चीज़ में तो वो आपकी इच्छा पूरी रह, रह सकती है। बस आपको हर तरह की ईमानदार, हर तरह से ईमानदारी आपको रखनी है। और जो प्रेम संबंध से जुड़े हैं, किसी भी प्रकार की गलतफहमी या उलझन में आपको पड़ने से बचना होगा, वरना ये कड़वाहट आपके अंदर लेकर आ सकता है। अब इस महीने में आपको उपाय क्या करना है, तो इस महीने में आप ओम शुक शुक्राय नमः इस मंत्र का तो जप करें और शिवजी पर गंगा जल जरूर अर्पित करें। बहुत उत्तम ये महीना रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।